को मैं बहुत बड़ी अपडेट जानकारी देना चाहता हूं कि 36 गड़ व्यापा में पटवारी के 301 और चात्रवा सदीक्षा के 390 पदो पर जो है सबसे बड़ी भरती आप लोगों के लिए निकल कराया है तो इस यूडियो में आप सभी को मैं बताऊंगे कि किस तरह से पर विंदन कर रहे हैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आभी रिसेंट में पटवारी का 301 पोश्ट पर जो है भरती हुआ है लेकिन यह पटवारी कब व्यापं के द्वारा था और यह पटवारी के जो भरती होगा वह आपका अमीन पटवारी को होगा यह होगा आप आप सभी को मैं completely जानकारी दिएंगा कि 36 गड़ वापा में पटवारी और हस्टल अधिक्षक एक्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको जो है कौन-कौन से बुक्स पढ़ना चाहिए कौन-कौन से पुस्ता कापको प्रिपेयर करना चाहिए पर्चेस करना चाहिए अग नहीं कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क पाचों में से कोई भी एक में आपका computer का diploma course होना अवश्यक है selection procedure के बात करें तो आपका पटवारी और होस्टाल दिख चक दोनों में ही selection आपका डारेक्ट सीधी भरती होता है सिर्फ आपको exams में अच्छे से number लाना होता है उसके बाद आपका selection हो जाता है कही पर भी आपको interviews के सामना जो है नहीं करना पड़ेगा डारेक्ट आपका selection हो जाएगा आपका भरती प्रक्रिया में आपका selection chain हो जाएगा syllabus और exam pattern के बारे में आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि पटवारी का और hostel अधिक्चा का syllabus और exam pattern क्या होता है तो दोनों में ही आप लोगों के dates a question जो है पूछे जाएगे चाहे वो आपका पटवारी हो या फिर आपका hostel अधिक्चक हो और दोनों के syllabus की बात करें तो आपका जो है लगबग similar ही आपका subject रहता है बस थोड़ा से subject में कोई कोई subject है में आपका different रहता है जैसे आपको बत पचास में से 25 नंबर लाना आपको जो है अनिवारी है यदि आप computer में 50 में से 25 नंबर लाते हैं तब ही आपका selection हो जाएगा selection हो पाएगा अन्यथा आपका selection नहीं होगा और आपको disqualify कर दिया जाएगा इसमें कुछ नियमस आपका जो है 2016 से जो है लागू है कि hostel warden में आपको जो है पचास में से 25 नंबर computer में लाना अनिवारी कंपसरी है क्या होता है कि यदि आप math समय अच्छे से अंक ला लेते हैं हिंदी में English में और math समय रिजनिंग में general science में और आपके 36 गड़ जीएस में constitution बांकी जितने भी subject से question आपके exam में पूछे जाएंगे उन सभी में आपका marks अंक बहुत अच्छे से आएंगे लेकिन यदि वही पर आपके computer में पचास में से बीश नंबर आ जाता है बीश नंबर आ गया 22 नंबर या 24 नंबर भी आ गया अगर 24 नंबर भी आगया एक नंबर से यदि आपका 25 नंबर नहीं आया फिर भी आपका selection नहीं हो पाएगा तो इसलिए जो भी आप लोगों को यदि कोई बोलता है कि maths और रिजनिंग में सबसे जादा महनत करो यह भी अच्छी बात है लेकिन इसके साथ आपको जो है computer में बहुत अच्छे से महनत करना है क्योंकि बीना computer में महनत किया और पचास में से 25 नंबर लाए बीना आप एक्जाम को कौलिफाइग नहीं कर पाएंगे और इसके साथ ही इसमें जो है negative marking होता है क्योंकि negative marking में यदि आपने चार प्रशन गलत किया तो इसके आपको सभी चीजों के बारे में जो है details of knowledge होना बहुत ही जादा important है आपका compulsory जरूरी हो जाता है जो computer में 50 में से 25 नंबर आपको लाना ही लाना है इसके साथ ही आपके exams में जो है हिंदी से question पूछे जाएंगे English से आएंगे और constitution सविधान से आगा 36 गड़ की समान्य जनका आपके exam में जो है 20 अंको के question फूछे जाते हैं वहीं पट्वारी के बाद करें तो पट्वारी में maths से आपके exams में 30 अंको के 30 प्रशन जो है 30 अंको के प्रशन जो है पूछे जाते हैं तो बस यह different रहते हैं आप दोनों के इसले बस की और दोनों भरतिपरीक्षे की तैयार पटवारी और होस्टल दिख्चक दोनों के तयारी आप जो है बिल्कुल एक साथ कर सकते हैं चाहिए आप होस्टल बन अब वार्डन बनना चाहते हैं या फिर आम इन पटवारी बनना चाहते हैं दोनों के भरती परिक्षे के तयारी जो है आप एक साथ कर पाएंगे और आप को कोई भी प्राब्लम्स हो है नहीं देखना पड़ेगा दोनों के तैयरी एक साथ आप जो है लगबग कर शकते हैं तो यही सब जानकारी आप लोगों को मैं देना चाहता था बात करें कि कौन-कौन से हम को हमति एक बात करें को आपको एक्जाम्स की तैयरी करने हैज्चाम्स के लिए बहुतजादा इंपोर्टेंट हैं इस से आपको राधकरन के पुरे नौगरज मेरेज़ जाए गया है। वही हम बात करें English की, तो English के लिए आपको जो है Essential English रस्मी सी तीशा पप्लिकेशन के आपको लेना है, जिसे आपकी English के तैरी अच्छो से हो पाएगा, वहीं चतिसगड की शमान्य जानकारी के लिए आपको जो है हरी राम परटेंशार का कॉंपटिशन एकैड़मी का आपको चतिसगड वीची श्टध्यान लेना है जिसे आपकी चतिसगड की प्रिक्रेशन अच्छे से हो पाए कॉंस्टिटुशन के लिए आपको जो सविधान के लिए एम्रश्मिकांध की भारती राज्य ववस्थ के बात करें तो सिजी करेंट के सबसे पहले cg gk current affairs के लिए आपको जो विकास परक कमासिक पत्र कर लेना है इसके साथ है आपको अरजुना का current affairs लेना है तो दोनों से आपको current affairs की preparation करना है इंडिया और current affairs के लिए आपको प्रतियोगीता दरपन लेना जो आपका मन्थली मैगजिन रिलीज होता है इस तरह साथ के current affairs लिए परिक्षे के तयारी अच्छे से हो पाएगा और आपको सभी चीजों के बारे में जो है बहुत अच्छे से knowledge मिल जाएगा और आपका तयारी जिए बहुत ही बहतर हो जाएगा तो यह books आप जो है लेशकते हैं वहीं Indian world current affairs के लिए प्रतियोगीता दरपन जो आपका मंधली मेगजीन रिलीज होगा वह आप जो है लेश रखते हैं प्रतिव गीता दरपन वान आप दी मोस्ट बेश्ट बुक्स आपका जो होता है एक्जाम्स के लिए तो इन सभी से तयारी आप जो है कर सकते हैं बात करें आपके पटवारी के और होस्टल व किजें नोटिफिकेशन के इंतिजार बिल्कुल भी मत करना है यह 36 गड़ में आने वाले सीजी नियो अपकमिंग वेकंसी है जल्दी हम सभी कोई समद में जो है नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा तो इसी तरह से मेरे चैनल पर आप लोगों को वीडियो जो है मिलते पर अपना सपोर्ट दिखाई है सो थाइंक यू